Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. Friends, आज हम 26, 27 और 28 नवंबर के करंट अफेयर इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड्स, हमारी वेबसाइट है www.naukriaspirant.com। यहाँ पर जाकर आप सभी नोट्स और पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। आइए देखते हैं कल का प्रश्न जिसका जवाब आप सभी ने दिया था। किस राज्य ने भारत में सबसे अधिक स्थापित ग्रिड इंटरैक्टिव अक्षय ऊर्जा क्षमता में शीर्ष स्थान हासिल किया? और इसका सही जवाब है कर्नाटक। आइए देख लेते हैं अब हम प्रीवियस पच्चीस नवंबर के रिवीजन क्वेश्चंस। किस भारतीय को प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? रवि कुमार सागर को। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहाँ सरस आजीविका मेला 2022 का उद्घाटन किया? नई दिल्ली में। हाल ही में किसे तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2021 दिया गया? सुश्री नैना धाकड़े को। किस देश के बुसान में दसवां भारतीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया गया? दक्षिण कोरिया में। किस देश के ब्रैम्पटन में डिप्टी मेयर नियुक्त होने वाले हरकीरत सिंह पहले पगड़ीधारी सिख बने? कनाडा। हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार से नवाजा गया? पूर्णिमा देवी बर्मन। किस राज्य ने अपना पहला और भारत का पैंतीसवां जैव विविधता विरासत स्थल अधिसूचित किया? तमिलनाडु। किसने बहत्तरवीं इंटर सर्विसेज वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 जीत ली है? आर्मी रेड टीम ने। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है 25 नवंबर को। हाल ही में अर्बन गबरू ने किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? सूर्य कुमार यादव को। अब हम देखेंगे आज के current affair. Times Higher Education द्वारा जारी global employability university ranking and survey report में किन भारतीय संस्थानों ने टॉप हंड्रेड में जगह बनाई है? IIT Delhi, IIT Bangalore, IIT Bombay, उपरोक्त सभी। और इसका सही जवाब होगा उपरोक्त सभी। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। IIFL wealth Hurun India 40 and under self made rich list 2022 में कौन पहले स्थान पर रहा? निखिल कामत रहे। हाल ही में सरकारी आंकड़ों के अनुसार 2020 में किस राज्य में लड़के और लड़कियों के बीच शिशु मृत्यु दर में सबसे अधिक अंतर है? छत्तीसगढ़। असमानता सूचकांक को कम करने की प्रतिबद्धता में एक सौ इकसठ देशों में भारत कौन से स्थान पर रहा? 123वें स्थान पर रहा। हाल ही में जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में किस भारतीय संस्थान शीर्ष स्थान पर मिला? तो ये है Indian Institute of Science Bangalore. Next question, FICCI उच्च शिक्षा उत्कृष्टता पुरस्कार में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? राजेंद्र सिंह पवार, कृष्ण कुमार, जगदीश मुखी, सर्वेश वर्मा। और इसका राइट आंसर होगा राजेंद्र सिंह पवार। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। किस कंपनी को Microsoft partner of the year award 2022 दिया गया? तो ये दिया गया एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ को। किस नेशनल पार्क को International Union for Conservation of Nature and World Commission on Protected Areas द्वारा प्रस्तुत इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड 2022 दिया गया ओरंग नेशनल पार्क को। कर्नाटक सरकार के द्वारा किस प्रसिद्ध अभिनेता को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये है पुनीत राजकुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच करावांग में गरुड़ शक्ति 2022 संयुक्त अभ्यास आयोजित किया गया? फ्रांस, इंडोनेशिया, सूडान या श्रीलंका? और इसका राइट आंसर होगा इंडोनेशिया। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। नौसैनिक अभ्यास रिम्पैक 2022 में कौन से भारतीय शिप ने भाग लिया? तो आईएनएस सतपुड़ा ने भाग लिया। किस देश में होने वाले पिच ब्लैक एक मेगा हवाई युद्ध अभ्यास में भारत ने शामिल होने का फैसला किया है? ऑस्ट्रेलिया। कहाँ पर सिम्बेक्स 2022 युद्ध अभ्यास आयोजित किया गया है? विशाखापट्टनम। भारतीय नौसेना के स्टेल्थ फ्रिगेट आईएनएस तरकश ने किस देश की नौसेना के साथ समुद्री साझेदारी अभ्यास में हिस्सा लिया है? सूडान। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांच वर्ल्ड कप में स्कोर करने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए हैं Lionel Messi, Neymar, Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo. और इसका राइट आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। किस भारतीय, जो भारतीय हैं आपके मास्टर ने, ग्रैंड मास्टर ने दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है? अरविंद चिदम्बरम ने जीता है। अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई हैं? अंतिम पंघाल बन गई हैं। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। किस देश में सुल्तान जोहर कप 2022 का आयोजन किया जाएगा? मलेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखा परीक्षा परीक्षा महानिदेशक की भूमिका सृजित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तमिलनाडु, झारखंड, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़। और इसका राइट आंसर होगा तमिलनाडु। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। किस राज्य में तंजावुर में पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय उद्घाटन किया गया? तमिलनाडु में। किस राज्य सरकार ने भारत के पहले कडावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य की अधिसूचित किया है? तमिलनाडु। किस राज्य सरकार ने नंजरायन टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है? तमिलनाडु। किस राज्य में भारत का पहला वर्टिकल लिफ्ट रेलवे ब्रिज बनाया जा रहा है? तमिलनाडु में। किस राज्य द्वारा अगस्तमलाई परिदृश्य में पांचवा हाथी अभ्यारण्य की घोषणा की गई है? तो ये की गई है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणतंत्र दिवस 2023 में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, मिस्र या पेरू? और इसका राइट आंसर होगा मिस्र, इजिप्ट इसका राइट आंसर है। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। भारत अपनी अभ्यस्ता जो अध्यक्षता के दौरान जी ट्वेंटी बैठक के दौरान किस देश को के अतिथि देश के रूप में आमंत्रित करेगा? बांग्लादेश। किस पैसिफिक देश में पहली बार बारहवां विश्व हिंदी दिवस आयोजित किया जाएगा? फिजी में। किस भारतीय राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक बनाया जाएगा? पश्चिम बंगाल में। विश्व का पहला संस्कार केंद्र भारत के लिए किस राज्य में खोला जाएगा? झुंझुनू, राजस्थान में। किस राज्य सरकार द्वारा नीति आयोग की तर्ज पर एक राज्य स्तरीय संस्थान बनाया जाएगा? महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में वार्षिक युवा महोत्सव सोनजल 2022 आयोजित किया गया? नई दिल्ली, हरियाणा, पंजाब या जम्मू कश्मीर? और इसका राइट आंसर होगा जम्मू कश्मीर। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। किस राज्य में मूंगफली महोत्सव कडलेकाई परिषय आयोजित किया गया है? कर्नाटक में। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा भारत भाग्य विधाता महोत्सव का उद्घाटन किया गया? स्मृति जुबीन ईरानी। किस शहर में पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय सूफी रंग महोत्सव 2022 आयोजित किया गया? अजमेर में। किस भारतीय शहर में बाईसवें भारत रंग महोत्सव का शुभारंभ किया गया? मुंबई में। किस राज्य में मेघा कयाक महोत्सव 2022 का पांचवा संस्करण शुरू किया गया? मेघालय में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सीडीपी की जलवायु कार्यवाही सूची में शीर्ष पर रहने वाला पहला दक्षिण एशियाई शहर कौन सा बन गया? चंडीगढ़, मुंबई, हैदराबाद या जयपुर? और इसका राइट आंसर होगा मुंबई बन गया है। आइए दे, देखते हैं आज के महत्वपूर्ण फैक्ट। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक राजद्रोह के मामले में किस राज्य में दर्ज किए गए? आंध्र प्रदेश में। एशिया प्रशांत क्षेत्र में शीर्ष प्रौद्योगिकी केंद्र की सूची में बीजिंग के बाद कौन से भारतीय शहर शीर्ष पर रहे? Chennai, Hyderabad, Bengaluru. Digital India mission के तहत केंद्र सरकार द्वारा प्रतिबंधित ई अभियोजन के उपयोग में कौन सा राज्य प्रथम है? उत्तर प्रदेश। जारी ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022 में कौन शीर्ष पर रहा? वियतनाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? 23 नवंबर, 24 नवंबर, 25 नवंबर या 26 नवंबर? और इसका राइट आंसर होगा 26 नवंबर को मनाया जाता है, 26 नवंबर। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण दिवस। 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। 19 अप्रैल को विश्व लिवर दिवस, 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस, 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस, 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस, 23 अप्रैल को अंग्रेजी भाषा दिवस और 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने भारत का पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड लॉन्च किया है? IDFC First Bank, State Bank of India, Kotak Mahindra Bank, Punjab National Bank. और इसका राइट आंसर होगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। आइए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। किस बैंक ने ग्राहकों और गैर ग्राहकों के लिए व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा शुरू की है? पंजाब नेशनल बैंक ने। पाँच लाख करोड़ मार्केट कैप को पार करने वाला देश का तीसरा बैंक कौन सा बन गया है? State bank of India. किस बैंक के द्वारा एग्री इन्फिनिटी कार्यक्रम शुरू किया है? यश बैंक के द्वारा। हाल ही में किस बैंक द्वारा भारत के छह राज्यों में ग्राम सेवा कार्यक्रम शुरू किया गया? State bank of India. भारतीय स्टेट बैंक ने किस देश में भारतीय वीजा केंद्र चलाने की घोषणा की है? बांग्लादेश में। अब हम देख ले देख लेते हैं वन लाइनर करंट अफेयर। किस स्पेस एजेंसी ने दुनिया के पहले विकलांग अंतरिक्ष यात्रियों के नाम की घोषणा की है? European space agency. Anwar Ibrahim किस देश के लिए प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं? मलेशिया। भारत ने किस मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया? अग्नि थ्री का। यूरोपियन संघ की संसद ने किस देश को आतंकवाद को बढ़ावा देने वाला देश घोषित किया है? रूस को।
किस राज्य में मूंगफली उत्सव कडालेकाई परिचय आयोजित किया गया? कर्नाटक में। असीम मुनरी मुनीर जो हैं वो किस देश के नए सेना प्रमुख बने हैं? पाकिस्तान के। भारतीय वायुसेना द्वारा किस शहर में समन्वय 2022 युद्धाभ्यास आयोजित किया जाएगा? आगरा में। किसने हाल ही में अपनी नई पुस्तक नाउ यू ब्रीद का विमोचन किया है? राखी कपूर ने। किस देश में हाल ही में ओरियन अंतरिक्ष यान लॉन्च किया गया? अमेरिका में। किस कंपनी जो भारतीय ने, भारतीय कंपनी ने बिस्लरी को सात हज़ार करोड़ रुपए में खरीदने की घोषणा की है? टाटा ने। हाल ही में सतहत्तर परसेंट जो स्वीकृति के साथ विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता कौन बन गए हैं? नरेंद्र मोदी। भारत के पहले शिकार विरोधी कुत्ते का निधन हाल ही में हुआ है, उसका नाम क्या है? जोरबा। हाल ही में कौन सी राज्य सरकार बांग्लादेश से भागे चीन कुकी समुदाय के 270 आदिवासियों को आश्रय प्रदान करेगी? मिजोरम। किस भारतीय मंत्री ने हाल ही में तिरपन घंटे का चैलेंज शुरू किया है? अनुराग ठाकुर। किस पेमेंट बैंक ने हाल ही में फेस आधारित ई केवाईसी शुरू की है? एयरटेल पेमेंट बैंक ने। आज का प्रश्न है जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। किस पत्रकार को कोविड 19 राहत प्रयासों द्वारा जयपुर फुट यूएसए पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? विक्रम चंद्रा, राजीव मनसद, प्रणय राय, दानिश मंजूर भट्ट। सभी इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। आज की जी के डोज है जैद अवस्था किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? पारसी। भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया? 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में। भारत का संविधान कितने समय में तैयार हुआ? दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन में तैयार हुआ। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को किस देश के संविधान से लिया गया है? अमेरिका के संविधान से। शांति निकेतन की स्थापना किसने की? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ? 1969 में। तो फ्रेंड्स, ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर करना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com, यहाँ पर जाकर आप सभी नोट्स ले सकते हैं। अगर अभी तक आपने इंस्टाग्राम और फेसबुक पर हमें फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर आप सभी फॉलो कर सकते हैं और वीडियोस को देख सकते हैं। Thanks for watching.